Hello guys, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए बहुत ही प्यारी सी एक मीटर में लॉन्ग कुर्ती की कटिंग बताने जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे एक फोल्ड और करेंगे। ये आप चाहे तो साइड डोरी की बना सकते हैं या फिर ऐसे ही लॉन्ग कुर्ती। तो यहाँ पर हमने इसका शोल्डर साढ़े छः इंच लिया है और आर्म होल भी साढ़े छः इंच लिया है। अब हम एक बॉक्स तैयार करेंगे और इसके बाद सीने का माप लेंगे। तो ये हमारी छत्तीस साइज़ की कुर्ती है। तो यहाँ पर हमने नौ इंच लिया है और एक इंच पे हम इसकी आर्म होल की गोलाई देंगे। तो यहाँ पर हमने आर्म होल में गोलाई दे दी है। अब हम इस पर कमर का निशान लगाएँगे। तो ऊपर से हम पंद्रह इंच पे एक निशान बनाएँगे और हिप का निशान हम इक्कीस इंच पे बनाएँगे। आप चाहे तो चौदह और बीस भी कर सकते हैं, लेकिन ये लॉन्ग कुर्ती है, इसीलिए हमने इस पर पंद्रह और इक्कीस लिया है। अब हम कमर का चौथाई भाग लेंगे। तो यहाँ पर हमने बत्तीस इंच पे चौथाई भाग आठ इंच लिया है और नीचे छत्तीस इंच पे निशान लगाया है। डेढ़ इंच हम बाहर की तरफ से मार्जिन लेंगे और इसी निशान पे नीचे की तरफ से हम कुर्ती को बराबर से रखते हुए कट कर देंगे। तो यहाँ पर आगे के हम गले का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर आगे के गला हमने सात इंच पे रखा है और तीन इंच पे इसकी चौड़ाई रखते हुए ऊपर भी तीन इंच लेंगे और एक बॉक्स तैयार करेंगे। इसमें आप कोई भी शेप का डिज़ाइन दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमने बर्फी कट शेप दिया है। तो यहाँ पर हम तीन इंच पे एक और निशान लगाएंगे और इस पर हम डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो ऊपर की तरफ से हमने गोलाई दी है और नीचे की तरफ से हम आधा इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से तिरछा निशान मिलाते हुए हम इसके गले का शेप देंगे। ये डिज़ाइन आप बकरम पे भी बना सकते हैं या फिर ऐसे भी बना सकते हैं। अब हम आधा इंच तीरा गिराएंगे और इस पर एक तिरछा निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने तीरा गिरा दिया है। अब हम आगे की तरफ से एक इंच पे निशान लगाएंगे और आगे का आर्म होल का शेप देंगे। तो यहाँ पर हमने आगे का आर्म होल और पीछे का दोनों शेप दे दिए हैं। अब हम इसे कटिंग कर देंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।